Hello everyone Welcome to Career Initiative आज की इस वीडियो में बात करने वाल है इस्पेक्टर जैमेन 2024 मार्क्स बेस राइंग बेस परसेंटाइल के बारे में तो सबसे पहले बात करेंगे अगर आपका इसको 286 से 290 के बीच में रहता है तो आपकी राइंग 19 से 12 जा सकती है अगर आपका स्कोर 284 के बीच में रहता है तो आपकी राइंग 42 से 23 जा सकती है अगर वहीं आपका स्कोर 268 से 279 के बीच में रहता है तो आपकी राइंग 106 से 64 के बीच जा सकती है अगर वहीं बात में आप कogy इसको 256 के बीच में रहता है तो आपकी राइंग 524 से 108 के बीच में जा सकते हैं परसंटायल की बात में तो आपकी परसंटायल 99.9522 से 99.9901 जा सकते हैं अगर वहीं आपके इसको 230 से 249 के बीच में रहता है तो आपकी रैंक 1385 से 546 के बीच में रहता है और परसंटायल की बात करने को आपकी परसंटायल जा सकते हैं 99.8638 से 99.9502 अब हम बात करते हैं अगर आपका इसको 215 से 230 के बीच में रहता है तो आपकी रैंक 2798 से 1421 जा सकते हैं आपकी परसंटायल की बात करते हैं तो 99.7452 से 99.8706 जा सकते हैं अगर वहीं आप बात करने हैं अगर आपके स्कोर 200 से 214 के बीच में रहता है तो आपकी रैंक 4667 से 2863 जा सकते हैं परसंटायल की बात करें 99.5750 से 99.7393 जा सकते हैं अगर आप बात करें अगर आपके स्कोर 189 से 199 के बीच में रहता है तो आपकी रैंक 6664 से 4830 जा सकते हैं परसंटायल की बात करें तो 99.3931 से 99.5601 जा सकते हैं अगर वहीं बात करें अगर आपके स्कोर 175 से 188 के बीच में रहता है तो आपकी रैंक 10746 से 7152 जा सकते हैं अपकी परसंटायल 99.0215 से 99.3487 जा सकते हैं अगर वहीं आपकी आपकी स्कोर 167 के बीच में रहता है तो आपकी रैंक 16,163 से 11,018 जा सकता है अपकी परसंटायल 98 से 98.5282 से 99.98.9967 जा सकता है 49 से 159 के बीच में रहता तो आपकी रैंक 21,145 से 16,495 जा सकते हैं आपकी परसंटायल के बाद के आपकी परसंटायल 97.0109 से 97.975 जा सकते हैं आपकी परसंटायल 97.0109 जा सकते हैं है अगर वहीं आपका स्कोर 120 से 131 के बीच में रहता है तो आपकी रैंक 43,174 से 33,636 जा सकती है और आपकी परसेंटाइल 96.0687 से 96.9372 जा सकती है अगर वहीं बात करें आपका स्कोर 110 से 119 के बीच में रहता तो आपकी रैंक जा सकती है 54,293 से 44,150 के बीच में जा सकती है और आपकी परसेंटाइल जा सकती है 95.0562 से 95.9830 जा सकती है और वहीं परसेंटाइल 109 के बीच में रहता है तो आपकी रैंक 65,705 58 से 55,269 जा सकती है और आपकी परसेंटाइल 94.0122 से 94.9673 जा सकती है अब वहीं अगर हम बात करें अगर आपका इसको 95 से 101 के बीच में रहता तो आपकी रैंक 76,260 से 66,999 जा सकती है और परसेंटाइल की बात करें तो आपकी परसेंटाइल 93.0560 से 93.8992 जा सकती है अगर वहीं अपका इसको 99,89 से 94 रहता है तो आपकी रैंक 87,219 से 78,111 जा सकती है और आपकी परसेंटाइल 92.0581 से 92.8874 जा सकती है अगर वहीं आपका इसको 79 से 88 की बीच में रहता तो आपकी रैंक उनलाइक 9,329 से 93,144 जा सकती है और आपका इसको जो परसेंटाइल जा 90.0448 से 91.79117 नहीं जा सकती है अगर आप इसको 62 से 87 कमीज मेरा का तो आपकी ताइंग 16,000 तो आपकी परसेंटाइल 84.5620 से 91.5951 जा सकती है अगर आप इसको 41 से 61 के बीच मेरा तो आपकी जाएंग 3,26517 नहीं से 1,73,239 के बीच मेरा की जाएंग, परसेंटाइल अपकी 70.2683 से 84.254 जा सकती हैं अगर आप इसकोर 1 से 40 के बीच मेरा की तो आपकी तेंग 10,25,009 अग से 33,000, sorry 3 lakhs 34,080 जा सकते हैं यहां की परसंटाइल 6.6059 से 69.5797 के बीच में जा सकते हैं